नमस्कार YouTube channel N universe double two में आपका स्वागत है। प्रकृति ने लिविंग ऑर्गेनिज्म को बहुत से वरदान उपहार के रूप में दिए हैं। उनमें से पृथ्वी भी एक है जो पूरे ब्रह्मांड में रहने के लिए सबसे बढ़िया स्थान है। प्रकृति ने जो संसाधन हमें दिए हैं, जैसे पेड़, पौधे, खाना, धूप, हवा, पानी, ईंधन इत्यादि तो इन संसाधनों के बिना हम जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते, क्योंकि इन संसाधनों ने हमें अपने जीवन को जीने व बेहतर बनाने में इन्होंने बड़ा अहम रोल अदा किया है। जैसे हम कार व बाइक में पेट्रोल, डीजल का इस्तेमाल करते हैं, घरों में, दफ्तरों में बिजली का इस्तेमाल करते हैं, जीवित रहने के लिए खाना और पानी की आवश्यकता होती है जो सब प्रकृति ने हमें दिया है। तो प्रकृति के जो नेचुरल Resources हैं उनको हम दो तरह से कैटेगराइज करते हैं। पहला है रिन्यूएबल Resources और दूसरा है non renewable resources. Renewable resources वो होते हैं जिन्हें हम बार बार यूज़ करते हैं और जो बहुत ही इन्फिनाइट क्वांटिटी या बहुत ज़्यादा मात्रा में अवेलेबल हैं। लेकिन जो Non Renewable Resources हैं वो बड़ी सीमित मात्रा में अवेलेबल हैं और जिनका भविष्य में ख़त्म होने की भी संभावना है। तो बात करते हैं कि रिन्यूएबल Resources कौन-कौन से हैं, Non Renewable Resources कौन-कौन से हैं। तो इस कैटेगरी के अंतर्गत biomass, oxygen, water, sunlight, wind ये सभी आते हैं। लेकिन जो Non Renewable Resources की कैटेगरी है उसमें coal, fossil fuel, petrol, diesel, crude oil, nuclear energy इत्यादि। तो बात करते हैं रिन्यूएबल Resources की। प्रकृति का वरदान है और ये प्राकृतिक संपदा है और इन्हें बार-बार प्रयोग करते हैं, प्राकृतिक रूप से फिर तैयार हो जाते हैं कुछ समय के बाद। और Non Renewable Resources ये कुछ ऐसे रिसोर्सेज हैं जो एक न एक दिन अवश्य ख़त्म हो जाएँगे, जिन्हें आसानी से थोड़े समय के बाद प्राप्त करना भी संभव नहीं होगा। रिन्यूएबल Resources नेचर में सस्टेनेबल हैं, मतलब कि आसानी से विलुप्त नहीं हो सकते, क्योंकि सूर्य का हर रोज़ निकलना, हवा का चलना और पानी का बहना, यह तो एक प्रकृति का नियम है। और सूर्य से मिलने वाली जो धूप है, जो सनलाइट है, वहाँ से सोलर एनर्जी, हवा के चलने से विंड एनर्जी और पानी से हमें हाइड्रोलिक एनर्जी मिलती है। लेकिन जैसा पहले बात कर चुके हैं कि Non Renewable Resources को एक न एक दिन तो ख़त्म या विलुप्त हो जाना है, इसलिए Non Renewable Resources नेचर में एग्जॉस्टिबल हैं, अगर लार्ज स्केल पर ऐसे ही प्रयोग होते रहे। रिन्यूएबल Resources इन्फिनाइट क्वांटिटी में प्रकृति में विद्यमान हैं और इसी कारण ये सस्ते भी हैं। Non Renewable Resources लिमिटेड व सीमित क्वांटिटी में मौजूद हैं, इसलिए ये कॉस्टली हैं। रिन्यूएबल Resources को कम कार्बन को एमिट करते हैं जो रिन्यूएबल Resources हैं, और इसीलिए ये पोल्यूशन फ्री और इन्वायरमेंटल फ्रेंडली हैं। जो Non Renewable Resources हैं ये ज़्यादा अमाउंट में कार्बन को एमिट करते हैं, जो पोल्यूशन के लिए जिम्मेवार हैं और वातावरण के लिए खतरनाक भी हैं।
Renewable Resources की जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो ज़्यादा होती है, Non Renewable Resources की मेंटेनेंस कॉस्ट कम होती है। Renewable Resources बड़ी जल्दी रीजनरेट व रिप्रोड्यूस हो जाते हैं और बड़ी तेज़ी से इनकी खपत कंजप्शन की तुलना में। लेकिन जो Non Renewable Resources हैं बहुत से ऐसे हैं जो कई सौ वर्षों में रीजनरेट या रिप्रोड्यूस होते हैं, या कुछ ऐसे हैं जो विलुप्त ही हो जाते हैं और कह सकते हैं इनकी जो कंजप्शन है, कंजप्शन की तुलना प्रोडक्शन में नहीं है, क्योंकि इनकी कंजप्शन की तुलना में प्रोडक्शन नहीं है, इनका कंजप्शन ज़्यादा है और प्रोडक्शन कम है। तो जैसे sunlight, wind, biomass, water, plants, ये सभी Renewable Resources हैं। यहाँ देखें crude oil, coal, nuclear energy, petrol, diesel, ये सभी Non Renewable Renewable Resources की कैटेगरी है। तो जैसे बिना बिजली, mobile phone, car, bike, computer, खाना, कपड़ों, पानी आदि के बिना हम जीवन की कल्पना नहीं कर सकते और हमारा सर्वाइव करना भी मुश्किल होगा। इसलिए कह सकते हैं कि प्रकृति के द्वारा प्रदान रिन्यूएबल और Non Renewable Resources ऐसे एसेट हैं मानव जीवन के लिए जिन्हें हमें बड़ी सावधानी और आवश्यकता के अनुसार ही प्रयोग करना चाहिए, जीरो वेस्टेज के साथ। ऐसा एक बार ये संसाधन अगर विलुप्त हो गए तो कई सौ कई सौ वर्षों तक इनकी उत्पत्ति नहीं होगी, जिससे मानव जीवन को परेशानी हो सकती है। इसलिए हमें अपने भविष्य को देखते हुए इनका सीमित प्रयोग करना चाहिए। तो दोस्तों, आज हमने बात की Renewable Resources और Non Renewable Resources के बीच में क्या डिफरेंस है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।